sarada knitting channel में आप सभी का स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आइए आज हम एक ये सुंदर सी शॉल का डिज़ाइन लेकर आए हैं। जाली वाली ये डिज़ाइन है और बहुत ही लाइट वेट है। माइक्रो ऊन से बना है जो लाइट वेट होती है। आप इसको मफलर की तरह भी पहन सकते हैं गले में, या तो खोलकर शॉल की तरह पहनिए, वो आपके ऊपर निर्भर करता है। बनाने में फटाफट बिगनर फ्रेंडली ये डिज़ाइन है और बहुत ही सॉफ्ट है। गले में एकदम बहुत अच्छी फीलिंग आ रही है। तीस इंच, थर्टी इंच इसकी विड्थ है और लगभग सिक्सटी फाइव, पैंसठ इंच इसकी लंबाई है। झालर अलग से लगाई है। बहुत ही अच्छा साइज़ बना है। चार नंबर की सलाई, फोर नंबर नीडल से इसको हमने बुना है। आपको डिज़ाइन अच्छा लगे तो comment बॉक्स में comment करके ज़रूर बताइएगा।
ये बहुत कॉमन एक डिज़ाइन है और बनाने में बहुत ही आसान है। इससे आज हम ये शॉल बनाने का तरीका देखेंगे। तो उसके लिए हमें कुछ सावधानी, कुछ जानकारी जो हम शेयर करना चाहते हैं आपसे। सबसे पहले तो ये जो फंदे पड़ेंगे, इसमें हमें थोड़ा सावधान रहना है, फंदे ढीले डालने हैं। अगर फंदे टाइट डालेंगे और ऊपर जाली का डिज़ाइन फैलेगा तो ये असमान हो जाएंगी दोनों चीज़, वो काफ़ी ख़राब लगती है। तो सबसे पहले तो आइए हम फंदे डालने की बात देख लेते हैं। ये सिंगल ऊन से बुनी गई है शॉल, लेकिन फंदे हम डबल ऊन से डालेंगे। चार नंबर की सलाई से ये हम बुनेंगे और चार नंबर की दो सलाई पर हम फंदे डालने वाले हैं। तो जब इस तरह से हम ये फंदे डालते हैं तो हमारी किनारी थोड़ी ढीली रहती है और ऊपर जब हम शॉल बनाते हैं तो वो दोनों का चौड़ाई एक समान आ जाती है। तो इस तरह से ये हम दोहरी ऊन से डबल सलाई पर फंदे डाल रहे हैं। sarada knitting channel के बहुत अच्छे, बहुत वैरायटी के वीडियोस हैं। डिज़ाइनर फंदे कैसे डालें, फंदा कैसे बुनें और बहुत क्रोशिया और बुनाई के वीडियोस हैं, आप ज़रूर उनको देखें। फंदे डालने के बाद हम यहाँ पर गांठ लगाएंगे और उसके बाद हम एक सिलाई को निकाल लेंगे। ये एक सिलाई को हमने निकाल लिया। अब हम बुनाई शुरू करेंगे।
यहाँ पर हमने दो के मल्टीपल ऑफ टू, दो के गुणा से फंदे डाले हैं। बुनाई दो के फंदों में ही चलेगी और एक एक फंदा दोनों तरफ हमारा किनारे का फंदा रहेगा। दो लाइन का ये डिज़ाइन है। डिज़ाइन बहुत ही आसान है, लेकिन मफलर जैसे हम बना रहे हैं, शॉल हम बना रहे हैं, तो हम शुरू में दो लाइनें पहले सीधी सीधी बुनेंगे। फाउंडेशन रो जिसको कहते हैं, ये थोड़ी शुरुआत में नींव जैसी पड़ गई, तो दो सलाइयों को हम सीधा सीधा बुन रहे हैं। ये पहली सलाई है और ये हम अभी एक और सलाई हमको सीधी बुननी है। अब हमारी बुनाई की पहली लाइन शुरू होती है। पहला फंदा हमको सीधा बुनना है। अब जो ये फंदे हैं, ये तो किनारे वाला फंदा था, अब इसको बुनना तो सीधा है, लेकिन दो बार हमको ऊन लपेट कर इसको बुनना है। ये दो बार इस तरह से ऊन लपेट रहे हैं हम और सारे फंदों को बुनेंगे। बहुत आसान बुनाई है दोनों तरफ से, लेकिन इसमें बुनाई का काम करना है। जो दूसरी सिलाई है उसमें भी बुनाई का काम करना है और दोनों तरफ से काफ़ी अच्छा ये दिख रहा है। एक जैसा नहीं है लेकिन काफ़ी सुंदर ये दिख रहा है। इस तरह से हमने दो दो बार लपेटते हुए अपने सारे फंदों को बुना। ये अब हमारा आखिरी किनारे का फंदा है, इसको हम अकेला सीधा बुन रहे हैं। रो टू सलाई जो हमारी अब दूसरी आती है, किनारे का फंदा हमको सीधा बुनना है। अब उसके बाद ये जो लपेटे हुए फंदे हैं इनको हमें खोलना है। दो फंदों को खोला, सीधे हाथ की सलाई से उल्टे हाथ की सलाई पर ले गए और पहले फंदे के अंदर से डालकर दूसरे फंदे को पहले बुना, उतार दिया और उसके बाद पहले वाले फंदे को बुना जो अब दूसरे नंबर पर है। एक बार फिर से देख लेते हैं। दो फंदों को खोला, सीधे हाथ की सलाई से उल्टे हाथ की सलाई पर ले गए, पहले फंदे के अंदर से डालकर दूसरे फंदे को पहले बुना और उसके बाद इस वाले पहले फंदे को जो अब दूसरे नंबर पर है उसको बुना। बस यही हमको, ये जो हमारे फंदे हैं इनमें इसी तरह से हमको ये बुनाई करनी है। ये लास्ट में हम आ गए हैं। लास्ट के दो फंदों को फिर से हमने उसी तरह से बुना और अब ये हमारा किनारे का आखिरी फंदा है, इसको हम सीधा बुन रहे हैं। इन्हीं दो सलाइयों को हमें दोहराना है। फिर से ये अब हमको रो वन जो हमारी पहली सलाई है उसको बुनना है। पहला फंदा सीधा और फिर दो बार लपेटते हुए सलाई के ऊपर ऊन को दो बार लपेटते हुए सारे फंदों को बुनेंगे।
इस तरह से देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना। ऐसे दोहराते हुए हम अपना मफलर, शॉल कुछ भी बना सकते हैं। ये इसकी फ्रंट साइड कह सकते हैं और ये इसकी बैक साइड है। अब मैं आपको फंदों की बात बताती हूँ कि कितने फंदों में कितनी चौड़ाई आ रही है। ये देखिए 24 स्टिचेस हैं, ये 4 नंबर की सिलाई से बुने हैं और लगभग साढ़े छः इंच के करीब आ रहा है। इस तरह के जो ये मफलर होते हैं या शॉल होते हैं, ये थोड़ा सा पहनकर लंबे हो जाते हैं और चौड़ाई में थोड़े से घट जाते हैं, पतले रहते हैं। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। ये तो बच्चे के साइज़ का है, छोटे बच्चे के लिए है। आपको बड़े का बनाना है तो आप 9 इंच चौड़ाई रख लीजिए उसकी लगभग। फंदे आप उस हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। अब आइए इस शॉल की बात कर लेते हैं। 100 के आसपास इसमें फंदे डाले गए हैं और साढ़े तीन सौ ग्राम के करीब इसमें ऊन लगी है। माइक्रो ऊन है ये। और ये झालर कैसे लगाएं, ये सब हमारे वीडियोस हैं, उनके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी हैं और प्लेलिस्ट में भी हैं, आप वहां देखकर बना सकते हैं। और लंबाई 62 इंच से 70-72 इंच तक आप रख सकते हैं, जितनी आपको ज़रूरत है। लेकिन ये वही बात ख्याल करना है कि ये जाली का डिज़ाइन है, ये अपने आप ही थोड़ा सा बढ़ेगा।
शॉल को बंद करने के समय हमको दो सलाइयाँ सीधी बुननी है और उसके बाद ढीला बंद करना है। इस बात का हमको विशेष ध्यान रखना है।
आशा है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। sarada knitting channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, मित्रों के साथ शेयर करें और इसी तरह से अच्छे-अच्छे वीडियोस को देखें। मिलते हैं फिर, तब तक के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।